क्या आपको पता है कि कैक्टस पेड़ काटने से किसी को 25 साल की जेल हो सकती है? और आपने सुना ही होगा जो धरती पे आया उसे एक ना एक दिन तो जाना ही है। मगर ये डायलॉग थोड़ा पुराना हो चुका है, तो अब आ चुकी है ऑरेलिया ऑरिटा जेलीफिश, मौत जो कभी आती ही नहीं। और आपने 12 आवर वाली घड़ी को देखा होगा, लेकिन आपने 24 आवर वाली घड़ी को देखा है? नहीं ना। ऐसे ही non stop amazing randomly fact जानने के लिए तैयार हो जाओ।
Fact number 10।
आपको पता है जैसे कि हर घर में एक स्टोर रूम होता है, वैसे हमारे दिमाग में भी एक स्टोर रूम होता है। जो हमारी यादें जो हम बनाते हैं, उनमें से जो आपकी सबसे पुरानी यादें होती हैं वो ब्रिंकलिंग स्पीच एरिया में रह जाती हैं, यानी बस जाती हैं, जिसे मैं स्टोर रूम बता रहा हूँ। ब्रिंकलिंग स्पीच एरिया की लोकेशन हमारे left side middle cerebral arteries में होती है। Did you already know this fact? Please comment.
Fact number 9।
जब भी आप कभी खुले आसमान के नीचे लेटते होंगे तो आप सितारों को देखते होंगे, तो आप सोच में पड़ जाते होंगे कि इन सितारों के बीच की दूरी कितनी होती होगी। तो आज मैं आपको फाइनली बता ही दूँ सितारों के बीच की दूरी कितनी होती होगी। आप जानकर आश्चर्यचकित भी हो सकते हो। तो मैं आपको बता दूं सितारों के बीच की दूरी लगभग 20 मिलियन मिलियन माइल्स होती है, यानी ये।
Fact number 8।
Cactus plant. आप तो सोचते ही होंगे कि ये एक मामूली सा प्लांट है, अगर इसको काट दिया जाए तो कुछ नहीं होगा। लेकिन मैं आपको बता दूं, आप यूएसए के एरिजोना में कैक्टस प्लांट को काट देते हैं तो आप जेल भी जा सकते हैं, कुछ महीनों के लिए नहीं बल्कि 25 साल के लिए। Don't forget my point.
Fact number 7।
आपको क्या लगता है कि घड़ी सिर्फ 12 आवर वाली घड़ी होती है? तो मैं आपको बता दूं नहीं, ऐसा नहीं होता। 1970 में रेख्ता कंपनी ने 24 आवर वाली घड़ी का इन्वेंशन किया था। आपको लगता होगा कि इसकी क्या ज़रूरत थी, तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, इसका उपयोग इन सिचुएशन के लिए किया गया है जहाँ रात को दिन से अलग करना मुश्किल होता है, लाइक सबमरीन और हाई एल्टीट्यूड एरोप्लेन पायलटों के लिए की जाती है, जिससे कि उनको पता चल सके रात और दिन का समय। How did you like the fact? Please comment. Fact number 6, Apple company America की सबसे प्रसिद्ध कंपनी है। आपने एप्पल कंपनी का नाम तो सुना ही होगा, पर क्या आप लोगों को पता है कि आपकी फेवरेट स्मार्टफोन एप्पल कंपनी हर महीने कितना कमाती है? अगर हम इसकी कमाई की बात करें तो यह प्रति सेकंड में इतनी कमाई करती है कि इसके बारे में हम कोई भी अंदाज़ा नहीं लगा सकते। इसकी कमाई 1997 प्रति सेकंड है। अगर हम भारतीय मुद्राओं में इसकी कमाई की बात करें तो ये चौंकाने वाली बात हो सकती है। 1,28,467 रुपीज़ प्रति सेकंड कमाती है। अगर हम इसकी महीने की बात करें तो ये कुछ इतनी।
इस कंपनी का नाम सबसे बड़ी कंपनियों में शामिल है। फैक्ट नंबर 5, कॉटन कैंडी या फिर बुढ़िया के बाल, तो मैं किस नाम से बुलाऊं उसे। तो इसका इन्वेंशन किसने किया था? इसका इन्वेंशन 1897 में विलियम मॉरिसन ने किया था और कॉटन कैंडी को पब्लिश 1904 में किया गया था। तो भाई आप सोच रहे होंगे इसमें अलग क्या है, तो मैं आपको बता दूं, आप जानकर हैरान हो सकते हो, विलियम मॉरिसन एक डेंटिस्ट थे, डेंटिस्ट जो मीठा खाने से मना करते।
Fact number 4.
Pizza दुनिया की सबसे टेस्टी डिशेज में से एक है। पिज़्ज़ा तो आपने खाया होगा, पर क्या आप लोग जानते हैं पिज़्ज़ा का नाम पिज़्ज़ा कैसे रखा गया? पिज़्ज़ा का नाम पिज़्ज़ा के शेप और साइज को देखते हुए रखा गया है। पिज़्ज़ा की रेडियस को जेड से रिप्रेजेंट कराया गया है, थिकनेस यानी मोटाई को ए से रिप्रेजेंट कराया गया है और वॉल्यूम को पाई से रिप्रेजेंट कराया गया है। इन सबको कॉम्बिनेशन से मिलाकर नाम बनता है पिज़्ज़ा। तो गाइस आपको पता चल गया होगा पिज़्ज़ा का नाम पिज़्ज़ा कैसे रखा गया। नंबर 3, गाइस आप लोगों ने अपनी ज़िंदगी में 3 स्टार या 5 स्टार होटल के बारे में सुना होगा, मैं भी देखा भी होगा, लेकिन क्या आप लोगों को पता है कि इस दुनिया का एकमात्र 7 स्टार होटल कौन सा है और कहाँ पर है? Don't worry, अगर नहीं पता आपको तो मैं आपको बताता हूँ। दुनिया का एकमात्र सर्टिफाइड 7 स्टार होटल दुबई में है, जिसका नाम है बुर्ज अल अरब। एक्चुअली इसका मतलब होता है अरेबियन टावर। अगर आपको यहाँ पर एक रात के लिए एक रूम चाहिए तो आपको 1,70,000 रुपये तक चुकाने पड़ सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आप सुंदर स्वीट किराए पर लेते हैं तो आपको एक रात के लिए आप 11,50,000 रुपये तक किराया चुकाना पड़ सकता है। सो गाइस, इसके पहले से ये फैक्ट जानते थे और नहीं जानते थे तो चैट सेक्शन में लिखना ना भूलें। फैक्ट नंबर 2, क्या आपने कभी सुना है कि कोई प्राणी है जो हमेशा जीवित रह सकता है? यह बात आपको हैरान करने वाली जरूर हो सकती है, लेकिन बिल्कुल सच। मौत जो कभी आती ही नहीं। 2011 में चीन के सियोमिन यूनिवर्सिटी में मैरीन बायोलॉजी के छात्र जेनरो ही ने ऑरेलिया ऑरिटा जेलीफिश को एक टैंक में रख दिया। जब वह जेलीफिश मर गई तो उस छात्र ने उसके मृत शरीर को दूसरे टैंक में रख दिया और उसकी निगरानी करता रहा। फिर 3 महीने के बाद देखा कि जेलीफिश के मृत शरीर के ऊपर एक छोटा सा पॉलिप बाहर आ रहा है। पॉलिप उसको कहते हैं अम्ब्रेला शेप स्ट्रक्चर जेलीफिश होती है। मृत शरीर से दोबारा जन्म लेने की यह प्रतिक्रिया अब तक जेलीफिश की 5 प्रजातियों में देखी जा चुकी है। यह हम सबके दिमाग को उड़ा देने वाली खोज है। यह हमारे समय की सबसे अद्भुत खोजों में से एक है। Die that never comes.
Fact number 1.
Guys, आप लोगों ने अपनी ज़िंदगी में कभी ना कभी तो टमाटो केचप तो खाया ही होगा। जो आप टमाटो केचप खाते हो ना, उन लोगों को मैं बता दूं, ये एक बीमार लोगों की दवा थी जो आज आप खाते हो। सन 1800 में डायरिया बीमार लोगों को टमाटो केचप दवाई में दिया जाता था और इसको पहली बार पब्लिश 1812 में किया गया था, जिसकी वजह से आप अभी तक खाते आ रहे हो। What eating tomato ketchup does not harm.
ये चैनल नया नया है तो अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना। अभी इस चैनल पर और इंटरेस्टिंग वीडियो आने वाली है तो आपको बहुत मजा आएगा।
Please like the video.